नमस्कार, आज के फिन पॉइंट सेशन में आपका स्वागत है। आज का फर्स्ट अपडेट है Birlasoft के शेयर्स में आज Market Open होते ही शानदार तेजी आई। कंपनी का शेयर 12% बढ़कर 421 रुपीस पर पहुंच गया। हालांकि बाद में ये तेजी थोड़ी कम हो गई। आपको बता दें कि CK Birla Group की इस कंपनी ने नया साइबर सिक्योरिटी प्लेटफॉर्म बनाने के लिए regulativ.ai से एग्रीमेंट किया है। ये एआई बेस्ड प्लेटफॉर्म होगा। इस एग्रीमेंट की खबर से Birlasoft के शेयर्स में ग्रोथ देखने को मिली। पूरी दुनिया में कंपनीज अपना काम डिजिटल कर रही हैं। इससे साइबर थ्रेट का खतरा भी बढ़ा है। इसीलिए कंपनीज साइबर सिक्योरिटी को अपनी प्रायोरिटी बना रही हैं और इसी वजह से साइबर अटैक से सिक्योरिटी देने वाले सॉल्यूशंस और प्लेटफॉर्म्स की डिमांड बढ़ी है। नेक्स्ट अपडेट है, लीडिंग इन्वेस्टर Rakesh Jhunjhunwala के Investment वाले एक शेयर ने जबरदस्त Return दिया है। इसने पिछले एक साल में 150% Return दिया है। पिछले एक महीने में इसका Return 27% है। हम बात कर रहे हैं VA Tech Wabag की। ये Water Treatment Company है जिसकी शुरुआत 1995 में हुई थी। आपको बता दें कि सेंट्रल गवर्नमेंट का पीने के पानी और वाटर ट्रीटमेंट पर ज्यादा जोर है। सरकार ने नल से जल स्कीम शुरू की है। इसका फायदा VA Tech Wabag जैसी कंपनीज को मिलेगा। इस कंपनी में Rakesh Jhunjhunwala और उनकी पत्नी रेखा झुंझुनवाला की 8% हिस्सेदारी है। कंपनी के शेयर के करंट प्राइस पर इस हिस्सेदारी की वैल्यू 154 करोड़ रुपीस है। पिछले दो सालों से दोनों ने कंपनी में अपने Investment को करंट लेवल पर बनाए रखा है। नेक्स्ट अपडेट है, logistics and supply chain service company Delhivery की दिसंबर 2021 और मार्च 2022 के बीच IPO लाने की Planning है। कंपनी के को फाउंडर और सीईओ साहिल बरुआ के अकॉर्डिंग Delhivery एक इंडियन कंपनी है और यही इसका सबसे बड़ा Business है, इसीलिए कंपनी को भारत में ही लिस्ट कराया जाएगा। साहिल बरुआ के अकॉर्डिंग जब तक मार्केट सेंटिमेंट्स को चोट पहुंचाने वाले कोविड नाइन्टीन की तीसरी लहर की संभावना नहीं होगी, तब तक Delhivery के IPO के डिले होने की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। साहिल बरुआ का कहना है कि कंपनी इस इशू के डिटेल्स पर काम कर रही है, जिसमें इसके इशू साइज, मर्चेंट बैंकर और लीड मैनेजर के अपॉइंटमेंट जैसे काम शामिल हैं। नेक्स्ट अपडेट है, मार्केट की नजर 14 जून को आने वाले SONA COMSTAR के IPO पर है। कंपनी ने IPO का प्राइस बैंड 285 टू 291 रुपीस के बीच तय किया है। इन्वेस्टर्स इशू में 16 जून तक पैसा लगा पाएंगे। कंपनी की Planning मार्केट से 5,550 करोड़ रुपीस कलेक्ट करने की है। 5,550 करोड़ के इस IPO में 300 करोड़ रुपीस का फ्रेश इशू होगा, जबकि सिंगापुर 7 टॉपको 3 प्राइवेट लिमिटेड की तरफ से 5,250 करोड़ रुपीस का ऑफर फॉर सेल रखा जाएगा। कंपनी इस IPO से मिले पैसे का इस्तेमाल लोन के पेमेंट और जनरल कॉर्पोरेट पर्पसेस के लिए करेगी। इस IPO का लॉट साइज 51 शेयर्स और उसके बाद 51 के मल्टीपल्स में होगा। नेक्स्ट अपडेट है, Bitcoin समेत सभी Cryptocurrencies के प्राइसेस में गिरावट का दौर जारी है। अमेरिका की tax agency Internal Revenue Service ने सरकार से क्रिप्टो ट्रांसफर पर स्ट्रिक्ट रिपोर्टिंग रूल्स बनाने की डिमांड की है। इससे दुनिया की सबसे पुरानी, सबसे बड़ी और सबसे पॉपुलर Cryptocurrency Bitcoin का प्राइस पिछले 24 घंटों में $32,000 के नीचे चला गया था।
अप्रैल में इसका प्राइस लगभग 65,000 डॉलर्स के रिकॉर्ड लेवल पर पहुंच गया था। इस तरह Bitcoin का प्राइस गिरते गिरते आधा रह गया है। इसके अलावा पिछले 24 घंटों में दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी Cryptocurrency Ethereum के प्राइस में भी 8 परसेंट की गिरावट आई और इसका प्राइस 2500 डॉलर्स के नीचे चला गया था। इसी तरह मजाक के तौर पर शुरू हुई Cryptocurrency डोज कॉइन के प्राइस में भी 8 परसेंट से ज्यादा की गिरावट आई और ये 0.31 डॉलर के प्राइस पर ट्रेड कर रहा था। नेक्स्ट अपडेट है, वॉशिंग मशीन, एसी और फ्रिज बेचने वाली कंपनी Videocon अब अनिल अग्रवाल की हो जाएगी। नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल ने इसकी परमिशन दे दी है। बिलियनियर इंडस्ट्रियलिस्ट अनिल अग्रवाल की ट्विन स्टार टेक्नोलॉजीज Videocon का टेक ओवर करेगी। ट्विन स्टार अनिल अग्रवाल के वेदांता ग्रुप का हिस्सा है। इसके लिए वो Videocon को लोन देने वाले बैंक्स और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को लगभग 30 बिलियन रुपीस देगी। ट्विन स्टार 5 बिलियन रुपीस का पेमेंट 90 दिनों के अंदर करेगी और बाकी का पेमेंट आने वाले टाइम में नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स के रूप में किया जाएगा। नेक्स्ट अपडेट है, भारत और चाइना के बीच बॉर्डर इश्यूज के चलते भले ही भारत की तरफ से कई चाइनीज ऐप्स को बैन कर दिया गया है और Chinese Investment पर कई तरह के स्ट्रिक्ट रूल्स लागू कर दिए गए हैं, मगर असल में साल की शुरुआत में दोनों देशों के बीच Business बढ़ा है। चाइना की एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 2021 के पहले पांच महीनों में भारत और चाइना के बीच Business Annual Basis पर लगभग 70 परसेंट बढ़कर 48 बिलियन डॉलर हो गया है। सिर्फ चाइना ही नहीं बल्कि भारत के पब्लिकली अवेलेबल डेटा ने भी Business में अच्छी ग्रोथ को दिखाया है। हालांकि ये संख्या चाइनीज मीडिया द्वारा बताए गए डेटा से अलग थी। इंडियन डेटा के अकॉर्डिंग साल के पहले पांच महीनों में Business में 55.83 परसेंट की ग्रोथ हुई है। दोनों देशों की तरफ से जारी डेटा के अलग होने की वजह पता नहीं चल पाई है। आपको बता दें कि दोनों देशों के बीच डॉलर में Business होता है। यहाँ पर हमारा आज का फिन पॉइंट सेशन खत्म होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके बताएं और अगर पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए थैंक यू.